हलो इस्टूडियो इन गूड बॉर्निंग, सस्थिक सिच्छन एजुकेशन, ओनलाइन वीडियो में आपका स्वागत है, मैं कच्छा साथ बीचे है समाजिक बिग्या, कच्छा साथ की समाजिक बिग्यान का इस वीडियो में एक्सपेंड करने वाली है, इसमें पहले अजाओंगे, पहले पार्ट का नाम है राजपूत यूग यानी नए सासक और रच, यह किताब आपकी बदल गई चेह भी नए किताब आई है, इसलिए इसमें नए पार्ट भी दिये हुए है, पार्ट का नाम है राजपूत यूग, नए सासक और रच, तो आज हम इस कि राजपूत यूग होता क्या है। बर्चस्व जमाकर राजपूत यूग की अस्थापना किये थे। जो हर्स राजपूत यूग के समय में हर्स वर्धन थे। उनके समय का जो समयकार है उसके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। कि सात्मी सतापदी में हर्स वर्धन की मृत्यू के बाद उत्तर भारत में उनकी विशाल समराज्य का छोटे छोटे स्वतंत्र राज्यों में विभाजन हो गया। इसी तरह पुलकेशी द्यूती की मृत्यू के बाद दक्षिड भारत में स्वतंत्र राज्य बने मद्ध यूग के सायमकाल को भारती इतिहास में राजपूत यूग कहा जाता है। नेक्स है कि इतना जानिय में आपको एक लाइन दिया हुआ है उसमें लिखा कि राजपूत सब्द का अर्थ क्या है। राजपूत वैसे भी बहादूर होते भी थे और है भी और उतने ही आत्म सम्मान के प्रभल फामना वाले थे प्राण देकर भी अपने बचन की रच्छा करते थे दुश्मन को पीठ दिखाने के बदले वे मृत्यू को पसंद करते थे राजपूत बहादूर जो थे वो प्रामवर प्रति पालक थे राजपूत किा थे गाईों की पूजा करता है वो प्रति पालक थे सरन में आये हुए कि वे हर हालत में रच्छा करते थे यानि के सरन में उन हालत में रच्छा करते थे लड़ाई में भी वे अधर्म का आचरन नहीं करते थे कभी राजपूत बहादुर जो थे वो अगर युद्ध भी होता था तो उसमें भी अधर्म का आचरन नहीं करते थे भारत की राजपूतानिया वीर तत्व के लिए विख्यात थी तो भारत की जो राज पुतानिया थी विरत्व के लिए विख्यात थी पूत्र और पती को प्रसन्न मुख से युद्ध के लिए विदा करती थी सतीत्व निडर्ता और सत्य के लिए प्राण की भी चिंता नहीं करती थी उन लोगों की जो भी पुतानिया थी वो क्या करती थी क्या करती थी कि सती तो यानि सती हो जाती थी उनके पती जब मर जाते थे तो वो अपने पती यानि जरा भी डरती नहीं थी और सत्य के लिए वे अपने प्राण की भी चिंता नहीं करती थी आप ये चित्र देख रहे हैं इसमें आपको पता चलता होगा कि इस प्रकार से राजपुत की औरतें जो राजपुतानिया औरते थी अपने पतियों को कैसे विदा करती थी युद्ध के मैदान में लड़ाई करने के लिए तो जरूरत पढ़ने पर हाथ में तलवार लेकर युद्ध मैदान के लिए निकल पढ़ती थी ऐसी विरंगानाओं के अनेक उदाहन देखने को मिलते हैं सोचिए इसमें आपको तीन लाइन लिखा हुआ है उसमें आपको अगर ये कोस्टन के रूप में है अगर समझ में नहीं आएगा तो आप उपर से पढ़ना पड़ेगा राजपुतानिया सास्त्र और सस्त्र का अभ्यास किसलिए करती थी और आगे है कि आज की महिलाओं को किन किन छेत्रों का ध्यान करना चाहिए और किसलिए तो राजपुतानिया सस्त्र और सास्त्र का अभ्यास इसलिए करती थी कि समय आने पर वो अपने पती का साथ दे सके और आज कल की महिलाओं को कैसा है पढ़ने लिखने के छेत्र में नोकरी धंदे के छेत्र में जादे अध्याइन करना चाहिए क्योंकि अब युद्ध का जमाना नहीं रहा भारत के मद्ध यूगीन इतिहास में रडधीर राजपुत सास्कों की फीरता साहस और सार्य की प्रसंगों का उलेख है लगभग 500 वर्ष तक राजपुतों ने भारत को विदेशी आकरमनों से ऐसा बचा लगभग 500 वर्ष जो था राजपुतों को भारत को विदेशी आकरमनों से बचाया था ऐसे राजपुत राजबंसों के विशय में जाने नेक्स सात्मी सताब्दी में के अंत में संबंध साही सक्तियों का उदय होने से भारत अनेक छोटे बड़े भागों में बच गया देश में अनेक राजपुत राजबंसों का उदय हुआ यह इस साया समयकाल को मध्य यूग कहते हैं हम उस समय के उत्तर और दच्छिर भारत के राजज्यों का अध्यान करेंगे जो हमें आगे लिखा हुआ है उत्तर भारत के राज्ये. पहला क्या है? उत्तर भारत के राज्ये. गुर्जर प्रतिहार समराज्ये के पतन के बाद कन्योज का गडवाल राज्ये बुंदेल खंड था, जिसे क्या करते हैं? जेजाक भुपती. कि जो चंदेल मालवा का परमार राज्य था अड़हिलवार का चौलुक्य जिसे सोरंकी राज्य का राज्य कहते हैं डाहल तथा चेदी राज्य, संक भरी का चौहान राज्य, दक्षिणा राजस्थान का गोहिल राज्य अस्थापे हुआ था उत्तर भारत के राज्य में कौन थे आपको यह याद रखने योग्य बाते हैं कि गड़वाल राज्य की जो स्थापक थे कौन थे तो चंदरदेव थे इसको हम अंडरलाइन कर देते हैं चंदरदेव थे उन्होंने कनौज के अतिरिक्त कासी को भी दूसरी राजधानी बनाई थी उन्होंने क्या किया था जो कनौज के अतिरिक्त और भी कासी था उसे दूसरी राजधानी बना दिया था इस वंस में मदन चंदर गोविंद चंदर जैसे सासक बने थे जिसमें गोविंद चंदर तो इसकूल के सबसे प्रतापी और पराक्रमी राजा था गोबिंद चंदर क्या थे? इस स्कूल के सबसे प्रतापी और प्राक्रमी राजा थे उन्होंने गजनी के आकरमण को रोका था तथा कई बहुत विहारों का जीलो द्वार करवाया था उन्होंने गजनी के आकरमण हो था उसको भी रोक दिया था और कई बहुत विहारों का जीलो द्वार करवाया था उत्तरभारत की अनिसासकों में बुंदेल खंड के चंदेलों का समावेश होता है बुंदेल खंड प्रदेश के चंद बुंदेल खंड जो है वो प्रदेश के चंदेलों का यह राज्य बाद में जेजाक भुक्ती नाम से जाना गया इस राज्य में यसो वर्मन, किर्ती वर्मन, परम हिर देव, यानि परमार जैसे महान सासक हुए थे यसो वर्मन, किर्ती वर्मन, परम हिर महादेव, परमार जैसे सासक हुए थे भारत के इतिहास में चंदेल वंस का खोग मात्व है खुजराहो, कालिंजर और महोबा चंदेलों के नगर थे भव्य मंदिरों की कारण खुजराहो तीर्थासान के रूप में प्रसिद्ध था और चंदेल के बुंदेल खंड में महान धार्मी की मारतों और जलासियों का निर्मार करवाकल वहां की सुद्धा बढ़ाई थी मालवा का जो परदेश था प्राचीन काल में क्या कते हैं उसे अमवती अथवा उज्जैनी के राज्य के रूप में जाना जाता है 820 इसवी में कौन से इसवी में ? तो 820 इसवी में कृष्णराज नringे पर्मारवंज की अस्थापना की थी तो कृष्ण राज ने पर्मारवंस की अस्थापना की थी पर्मारवंस में सियक मुन्ज भोज जैसे महान सासक हुए थे भोज पर्मारवंस के सबसे स्रिष्ण राजा थे उनकी ख्याती भारत के एक आदर्स लोग प्रिय राजा के रुप में थी राजा भोज ने धारा नगरी में एक महा विद्याले की अस्थापना की थी उन्होंने चारों और से पहाडों से घिरे हुए भोजपूर यानि बरतवान में वो कहा है भोपाल में है भोजपूर नामक सुन्दर नगर को बसाया था चौहान का चाह मार वन्स के अनेक राजपूत सरदार गुजरात और राजस्थान के विविद भागों में राजी करते थे उन्हें एक साखा आठवी सताब्दी में सांबर सरोर के निकट सांक भरी अजमेर के उत्तर में इस्तित सांबर है नामक अस्थान पर राजे करती थी सांक भरी सकंभरी क्या लिकाए साकंभरी चाहमान यानि चोहान बंस के अस्थापक वासुदेव थे क्या थे वासुदेव थे बाराहमी सताब्दी के आरंभ में अजयराज साकंभरी की गद्धी पर बैठे थे उन्होंने अजय मेरू नामक नगर के अस्थापना की थी जिसे बाद में अजमेर नाम से जाना गया गुजराद के सुलंकी राजा सिद्ध राज जैसिंग की राज कुमारी का विबाद चोहान बंस के अरडो राज के साथ हुआ था उनका पुत्र सोमेश्वर चोहान गद्धी पर बैठा उसके बाद क्या हुआ कि उसके पुत्र जो पृत्वी राज चोहान थे वो त्रीती गद्धी पर बैठा था पृत्वी राज दिती भारत की इतियास में अधिती अस्थान रखते हैं 1191 इस्वी में थानेश्वर और करनाल के वीचिस्ति तराइन के मैदान में जो सहाब उद्धीन गोरी को पृत्वी राज चोहान ने जवरजस्त पराजय दी थी उसके पस्ताद 1192 इस्वी में पृत्वी राज चोहान की हार हुई और दिल्ली के तक पर मुस्लिम सत्ता का उदय हुआ अतोहत तराइन का जो युद्ध भार्ती इतिहास में सिमा चिन का रूप माना जाता है उस राजबूत युग में गुचरात के सास्कों का उसमें विशे सस्थान है आठमी सताब्दी में गुर्जर प्रतिहारों का राज्य था और आठमी सताब्दी के मत्दे में लगबग 756 इस्वी में सरस्वती नदी के किनारे बनराज चावडा ने और हिलवार पाटन के अस्थापना की थी उसे बाल मेतर और हिल भरवार के नाम से बनराज चावडा ने नमीन नगर का नाम और हिलवार पाटन रखा ऐसी समान निमानेता है इस समय गुजरात में सौरास और कक्ष में चावडा बंस के सासर थे तो विद्यातियों ये वीडियो हम यही खतम करते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे का समझाएंगे तब तक के लीडियों जगा एकी